हेलो एवरियोन मैं हूँ आपका दोस्ट स्टॉकमेन स्टॉकमेन आइडिया में आपको स्वागत है आज हम एक साथ तीन कंपनी का जो IPO लॉंच हुआ है उन तीनों कंपनियों के IPO को हम एनालिसिस करने वाले हैं इन तीन कंपनियों के बारे में हम फंडामेंटल एनालिसिस करेंगे और IPO में स्कोर जन्रेट करेंगे तो सबसे पहली जो कंपनिय है वो केंस टेकनोलोजी है उसके बात दूसरे नंबर पे जो आती है वो 5 स्टार बिजनेस फाइनांस लिमिटेड है और एंड में हम आर्कियन केमिकल का जो IPO लॉंच हुआ है उस कंपनी के एनालिसिस को हम आगे बढ़ाएंगे इसलिए आज के content की बात करें तो सबसे पहले इन तीनों कंपनियों के IPO details को समझेंगे कि किस तरह से वो अपने कितना issue size है उसका और कितनी minimum quantity और सामने उसका price band क्या है फिर हम आगे बढ़ेंगे इस कंपनी में brief इसकी जानकारी लेंगे without कंपनी को जाने बिना हम किसी भी IPO मे invest नहीं कर सकते हैं फिर हम उसके core topic यानि fundamental analysis करेंगे और end में हम IPO meter में conclusion की तरफ आगे बढ़ेंगे कि वाके इन तीनों में से कौन सी company में कौन से IPO में apply करें या तो फिर avoid करें आगे बढ़े उससे पहले आपके लिए एक important notice है कि हमने 9th of August को एक multi-wagger stock का analysis किया था जिसका नाम उसी तरह हमने दिवाली में दो pick share किये थे सबसे पहला था IST और दूसरा था ready को खहता ये दोनों stock जी हम multi-wagger stock है तो इस तरह से आप ऐसे बहतरीन multi-wagger stock को अगर आपके port folio में add करना चाहते हो तो आपको एक छोटा सा काम करना पड़ेगा और वो भी मिलकुल free of cost है आपको हमारी चैनल स्टॉक में आडिया को सब्सक्राइब करना पड़ेगा तो आप किस बात की वेट कर रहे हैं जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए फिर हम वीडियो को आगे बढ़ाते हैं तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो आज के पहला जो IPO एनालिसीस है वो है कैन्स टे सब्सक्राइब करते हो और उसी हिसाब से उसका मिनिमम इन्वेस्टमेंट जो वेल्यू आ रहा है वो 14,675 के बीच में आ रहा है इसका IPO की जरीए यह कंपनी टोटल 857 करोर के अराउंड अपने मार्केट में से क्लेक्ट करेगी तो इस तरह से यह था कैन्स टेक्नोलोजी की IPO डीटेल्स अब उसकी कंपनी के बारे में जानने की कोशिश करते हैं तो बेसिकली यह 2008 में एस्टब्लिश्मेंट हुआ था इस कंपनी की प्रॉडक्ट की में बात करें इसका कौन से बिजनेस में यह वर्ट करती है तो यह बेसिकली एक IOT इनेबल जितने भी इलेक्ट्रो टेकनलोजी करता है उसके दूसरे प्रॉडक्ट की बात करें तो वह है PCB assemblies, smart metering devices and smart street lighting devices उसके बाद उसके जो manufacturing units की बात करें तो अभी फिलाल कंपनी के पास total 8 manufacturing units है और उसके पास खुद की अपनी R&D टीम भी है तो यह काफी अच्छी बात है कि कंपनी अभी इस लेवल पे भी अपनी खुद की R&D टीम डेवलप कर रही है अब मू करते हैं उसके core topic और वो है उसके financial analysis यानि business meter अब stockman के business meter में हम 4 parameter को analysis करते हैं इसमें से सबसे पहला है promoter holding अभी फिलहाल यहां पे आपको दो figure नजर आ रही है जिसमें से सबसे पहली है वो है pre issue यानि issue आने के पहले इसके जो promoter holding का stake था वो 79% के आसपास था वो issue आ जाने के बाद यानि post issue वो reduce होके 67% के आसपास हो जाएगा और इस हिसाब से अगर उसका score देने की कोशिस करे तो वो 20 out of 25 हो रहा है अब उसके दूसरे parameter की बात करे तो वो है debt to equity ratio वो अभी फिलहाल केंस technology में 0.81 है और इसके हिसाब से उसमें इसका score 10 out of 25 हो रहा है तीसरे parameter की बात करे और most important और वो है sales growth for the 3 years तो केंस technology पिछले 3 साल से 24% के साथ अपने sales को growth कर रही है और यह काफी अच्छी figure है इसी वज़े से इसमें इसका score maximum 25 हो रहा है उसी तरह उसके profit growth को भी देखना बहुत जरूर है क्योंकि profit growth से हमें यह पता चलता है कि operationally कितना अच्छा perform कर रही है तो बिछले 3 साल के profit growth की बात करें तो वो 64% है sales growth से काफी ज्यादा है और इसी वज़े से इसमें भी इसका maximum score 25 जनरेट हो रहा है अब इन चारो parameter का cumulative score देखे तो business meter में केंस technology 80 out of 100 का score जनरेट कर पा रही है और यह कही ना कहीं बहुत ही अच्छा score है जो हमारे regular viewer है subscriber है उनकों मालूम है कि stockman के IPO meter में 70 या तो फिर उससे ज्यादा score जनरेट होता है तो stockman जरूर ऐसे IPO में apply करता है लेकिन यहाँ पे इसका subscription status और उसके P ratio को समदना बहुत जरू नहीं है तो यहाँ पे अगर उसके P ratio की बात करे तो Kenz Technology के price band जो हमने पहले बात की थी वो 559 से लेके 587 के बीच में अब उसके 559 price को consider करते है और उसके इसाब से एक rough P calculation करते है तो वो 46 के आसपास आ रहा है अब यह जिस industry में work कर रही है जैसे हमने पहले discuss किया था कि एक electronics manufacturing company है तो उसी sector में अगर P की की बात करे तो वो कही ना कई same PE है industry का इसका मतलब तो यह होता है कि Kenz Technology ने industry PE को ध्यान में रखते हुए अपनी price band को रखा बट investor बहुत उससे भी ज्यादा smart होते उसके subscription status में नजर डालना बहुत जरूरी है और वो नजर डालने के बाद हमें यह लग रहा है कि इसमें जो investor का interest है वो काफी कम है वो क्यों है तो आप जैसे ही आप इमेज में देखोगे आप उसके total subscription figure पे नजर डालोगे तो आपको नजर आएगा कि अभी फिला वो 0.06 टाइम सी subscribe हुआ है और उसमें भी retail investor का जो interest है वो काफी कम नजर आ रहा है और यह सब चीजे हमें ध्यान में जरूर रखना चाहिए तो यहाँ पे तीन चीजे हमने clear समझ ली है सबसे पहला उसका जो business performance था जिसमें उसका score 80 के आसपास आ रहा था दूसरा उसका जो same industry का जो PE है उसी PE के हिसाब से उसने प्राइस को set किया है और दूसरा subscription status तो इन तीनों चीज़ को ध्यान में रखते हुए अभी फिलाल कैंस technology के IPO meter में जो 80 का score हुआ है उसके बावजुद भी stockman इस IPO के लिए wait करेगा क्योंकि fundamentals तो काफी अच्छे लेकिन इतना subscribe नहीं हुआ है इसका मतलब है कि हो सकता है कि आपको listing day पे gain नहीं मिल सकता है दूसरा उसके price में correction आने के chances बहुत ज्यादा नजर आ रहा है listing होने के long term का सोच रहे हैं तो हां तो long term में यह जरूर अपने आपको return generate कर सकता है और इसी वज़े से अभी फिलाल IPO में तो avoid करना ही better रहेगा अब move करते दूसरे IPO जिसका नाम था 5 star business finance limited अब यह जो IPO 10th of November से लेके 14th of November के बीच में open रहने वाला है उसकी price band की बात करे तो वो 450 से लेके 474 के बीच में रहेगा उसका जो minimum quantity है वो 31 के पास है और उसी हिसाब से minimum investment देखे तो वो 14,694 के आसपास है और इस IPO के जरिए यह कंपनी markets से 1960 करोड को जूटाना चाहती है लेकिन इस company के बारे में बात करे तो यह basically एक NBFC company है जिसका foundation 1984 में हुआ था NBFC का मतलब होता है कि non-banking financial company यानि bank के अलावा जितने भी financial companies होती है उसको NBFC में consider करते हैं अब यह company का जो portfolio वो mainly जो micro entrepreneurs है या तो फिर जो self-employed है उनको खूद मतलब अपना business run करना है तो उनको यह business loan provide करती है यह अगर 2017 से लेके 2021 की बात करे तो यह इसमें यह fastest growing NBFC company भी थ तो वो उसका main जो उसका business है वो South India में नजर आ रहा है अब उसके main core topic में move करते है जिसका नाम है अपना business meter तो five star business finance limited का जो IPO है उसके business meter में चार parameter को study करेंगे सबसे पहला promoter holding यहाँ पे 40% जो figure है वो basically pre issue है यानि IPO आने के बाद माफ किजेगा IPO आने से पहले उसमें जो promoter holding था वो 40% था और IPO आने के बाद वो reduce होके 33% हो जाएगा और यह stockman के हिसाब से थोड़ा कम है promoter holding और इसी वज़े से इसमें इसका score 10 out of 25 हो रहा है दूसरे parameter की बात करें तो वो debt to equity ratio है अभी फिलाल वो 0.69 है और इसी वज़े से इसमें इसका score generate हो रहा है 15 out of 25 sales growth for the 3 year की बात करे तो वो काफी अच्छा growth कर रही है और specific 46% के साथ वो अपने sales को boost कर रही है और इसी इसमें इसका score हो रहा है 25 out of 25 उसके profit growth की बात करें 3 साल से तो वो भी तकरिबन sales growth के इसाप से ही growth हो रहा है और specific 43% के साथ अपने profit को रहे है इसमें इसका भी maximum score 25 हो रहा है अब इन 4 parameter का cumulative score देखे और बिजनेस मिटर में उसको काउंट करें तो अभी फिलाल उसमें इसका स्कोर 75 आउट ऑफ हंडेड हो रहा है यानि यह कहीं न कहीं फंडामेंडली तो काफी अच्छी नजर आ रही है लेकिन हमें पी रेश्यों को जरूर देखना चाहिए तो उसके प्राइस में जो वो 26 के आसपास है यानि उसके कहीं ना कहीं इंड़स्ट्री पीज से तोड़ा ज़्यादा अपने प्राइस को रखने की कोशिश की है और उसके सब्स्क्रिप्शन स्टेटरस में नजर डाले तो सब्स्क्रिप्शन स्टेटरस में जैसे मनें Keynes Technology में देखा सेम रिपीट उ उसके IPO मीटर में score, industry PE के compare में उसने अपने ज्यादा PE quote किया है और उसके subscription amount के हिसाब से इन तीन factor को consider करके अभी फिलाल stockman ऐसे IPO में वेट करेगा और वेट करने का सोच सबसे important reason है तो वो है कि listing day पे आपको gain इस IPO में तो नजर नहीं आ रहा है और हमारे हिसाब से उसकी जो fair price आ आसपास आ रही है और जैसे हमने previously देखा था कि उसने quote काफी ज्यादा किया तकरिवन 459 के आसपास तो इसी साथ से इसमें correction आने के ज्यादा chances है क्याकि इसका जो quote price है यानि IPO price है वो 459 के आसपास है अभी तो फिलाल हम IPO की बात कर रहे है इसलिए IPO के नजर यह से देखे तो five star business finance company को अभी फिलाल avoid करना ही better रहेगा अब आखरी IPO पे move करते है जिसका नाम है Archean Chemicals इस company के बारे में काफी hype भी create हो चुका है इसका IPO की बात करें वो 9th of November से लेके 11th of November के बीच में उपन रहेगा उसका जो price band है वो 386 से लेके 407 के बीच में रहेगा इसकी minimum quantity 36 है और इसक 13,652 है इस IPO के जरीए ये company market से 1462 करोर को जुटाना चाहती है लेकिन हमें उस company के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है तो इस company का foundation recently हुआ है यानि 2013 में हुआ है इस company के जो main products की बात करें तो वो basically specialty chemical company है यानि specialty जो chemical होते है उनका manufacturing करती है और उसके product range की बात करें तो mainly 3 products है उसके पास जिसमें से सबसे पहला है bromine, second sulphate of photos and तीसरा है जो most important industrial salt और आपको एक चीज़ जरूर बता दे इन तीनों product में ये company market leader है उसके लिए अभी फिलाल उसके manufacturing units की बात करें तो सिर्फ उसके पास हजीरा में एक manufacturing unit है जो गुजरात में है और इसी वजह से ये थोड़ा risky भी हो जाता है क्योंकि ये market leader है और सामने उसके एक ही manufacturing unit है कोई भी reason से अगर कोई भी maintenance या तो कोई भी x factor की वज़ा से अगर ये manufacturing unit कुछ time के लिए बंद होता है तो ये company के revenue में काफी हद तक फरक पड़ सकता है एक और बात करें तो ये basically एक export oriented company यानि अपनी product ज्यादा त एक्सपोर्ट करती है अभी इस company के financial statement को समझते है उसके business meter में score generate करनी की कोशिज करते है सबसे पहला आपना जो promoter holding है वो 65.5% परसंट है प्री इश्यू वह रेडिस होके 53% हो जाएगा after the post IPO और इसी वज़े से इसमें इसका score हो रहा है 15 out of 25 दूसरे parameters आप सब जानते हो वह debt to equity ratio वह अभी फिलाल काफी जादा है वो 3.48 है और इसी वज़े से इसमें इसका score minimum 5 out of 25 हो रहा है तीसरा जो parameter है वो sales growth for the 3 year तो 26% के साथ अभी फिलाल arcan chemical अपने sales को boost कर रही है और यह अच्छी figure है और इसकी वज़े से इसमे 25 full on marks उसको मिल रहे है फ्री parameter की बात करें तो वो है profit growth वो sales growth से काफी जादा उसका profit growth हो रहा है यानि यह कही ना कही company अपने operations margin को improve कर रही है और इसी वज़ा से इसमें इसका जो score हो रहा है वो maximum 25 हो रहा है अब इन 4 parameters का cumulative score देखे तो अभी फिलाल arcan chemical 70 out of 100 business meter में score जनरेट कर पा रही है arcan chemical के PE ratio को calculate करने की कोशिश करें तो उसके minimum price band था वो 386 था उसके इसाब से अगर उसका PE ratio calculate करने की कोशिश करें तो वो 19.6 आ रहा है अब सेम industry में अगर PE ratio देखे तो वो उससे कहीं ज़्यादा 27 के आसपास है यानि industry की compare में देखे तो यह arcan chemical का जो price band है वो हाला कि बहुत काथी fair price हैं बट सामने उसका subscription status भी देखना बहुत जरूरी है तो उसके subscription status में देखे तो उसके retail investors काफी aggressive नजर आ रहा है क्योंकि उसके figure की बात करें तो retail investor का जो portion है वो 2.4 टाइम subscribe हो चुका है और total हाला कि थोड़ा कम हुआ है और वो specific .87 हुआ है तब ही फिलाल अपने प से काफी कम है और subscription status में उसके retail investors का aggressive interest हमें नजर आ रहा है और इन तीनों चीज़ को ध्यान में रखते हुए Stockman Archean Chemical के IPO में apply करने का सोच सकता है क्योंकि हो सकता है कि listing day पर हमें gain मिलने के chances ज्यादा नजर आ रहा है और long term के नजर यह से देखे तो जैसे हमने देखा तो वह पक्रिबन 1900 करोड के आसपास यह IPO के जरिये वह money collect करने वाला है और वहाँ पर उसका debt to equity ratio था जैसे हमने पहले देखा तो वह 3.6 के आसपास था यानि अगर यह 1900 करोड अपने debt को pay करने में use कर सकता है तो उसके operation margin और ultimately net profit काफी rise हो सकता है और इसी वज़ा से आर्केन केमिकल हमें long term का stock तो नजर आ रहा है तो इसलिए इसमें अभी फिलाल go signal हम दे रहे हैं तो इस तरह से हमने 3 IPO का in depth analysis किया है इन 3 IPO का summary आपके लिए screen पे हमने share कर दिया है आप वीडियो को pause करके screenshot लेके अपने friends या तो फिर अपने relatives को जरूर शेर करना क्याकि आपक रिव्यू करना चाहते हो या तो फिर multivagor stock को आपके portfolio में add करना चाहते हो तो फिर से request आपको stockman idea जैसी चैनल को subscribe जरूर करना चाहिए